ऐसे इस कलयुग में नो डाउट मोदी जी जो हैं वो महापुरुष हैं।
बाकी जो इंडिया गठबंधन की बात कर रहे हो सब चोर हैं। जैसे होता है ना कि दस लोगों की बात कभी एक नहीं हो सकती, जैसे भी वो बना ले गठबंधन, लेकिन आएंगे मोदी जी।
महंगाई झेल लेंगे लेकिन देश की सुरक्षा पहले है।
काम कर रहे हैं देश के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
एक ही ऑप्शन है हमारे देश के लिए, वो है सिर्फ मोदी जी।
नए संसद भवन में संसद का विशेष सत्र शुरू हो गया है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में 2024 चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। तो वहीं आईएनडीआईए गठबंधन बनाकर विपक्ष भी इस बार पूरी तरीके से मोदी सरकार के खिलाफ अग्रसर दिखाई दे रही है। लेकिन जनता के मन में क्या है? जनता 2024 में क्या मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाएगी? जिस तरीके से 14 में 19 में वापसी हुई, अब हम सीधे जनता के बीच में हैं, ग्राउंड जीरो से है। नए संसद भवन में सत्र शुरू हो गया, जनता क्या सोच रही है इस पर? सबसे पहले सर, आपका शुभ नाम क्या है?
मेरा नाम जितेंद्र चौहान है, मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, जिला डिस्ट्रिक्ट गाजियाबाद से मैं हूँ।
24 चुनाव को लेकर जनता क्या सोच रही है, किसको प्रधानमंत्री बना रही है?
देखो, एक ही ऑप्शन है हमारे देश के लिए, वो है सिर्फ मोदी जी एंड मोदी जी।
हाँ। हाँ।
और उत्तर प्रदेश के लिए हमारे योगी जी हैं और रहेंगे, क्योंकि जो विकास के कार्य वो लोग कर रहे हैं, As well as central ministry की बात करें या पीएम साहब के कामों की बात करें, तो इतनी लंबी लिस्ट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं जिस इंडस्ट्री से आता हूँ, ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज है। यदि लोग कोविड के बाद से सब लोगों को लगा कि एकदम मतलब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, लोगों के कारोबार बिजनेस सब कुछ ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन बीइंग ए एक marketing person I can say कि जितना मेरा गोल्डन पीरियड चल रहा है मेरी इंडस्ट्रीज़ का और मेरी कंपनीज़ का, हम लोगों ने बाहर 14 कंट्रीज़ के साथ टाई अप भी किया हुआ है। इक्विपमेंट सप्लाइंग करते हैं हम लोग मेक इन इंडिया के अंडर में, ठीक है। So I love, we love always Modi ji and Yogi ji because of the development and the development.
खड़े हो जाएं please.
बाकी जो इंडिया गठबंधन की बात कर रहे हो सब चोर हैं। जैसे होता है ना कि दस लोगों की बात कभी एक नहीं हो सकती, जैसे भी वो बना ले गठबंधन, लेकिन आएंगे मोदी जी।
आपको क्या लग रहा है 2024 में कौन प्रधानमंत्री बन सकता है भैया?
सिर्फ ओनली मोदी।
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 मोदी क्यों, क्या वजह है?
वजह आपको सब बता दी है भाई ने।
आप किन मुद्दों पर वोट करेंगे, सिंपल सवाल।
हमें देश का मुद्दा है और मोदी ओनली मोदी।
हाँ। मोदी। बाकी जो विपक्ष हैं?
हाँ, देश की सुरक्षा चाहिए बस। महंगाई झेल लेंगे लेकिन देश की सुरक्षा पहले है।
और बाकी जो विपक्ष में बैठे हुए हैं?
अरे विपक्ष की बात ही मत करो।
मोदी जी के द्वारा सारे देश में ही हो रहा है काम, तो ऑब्वियसली उन्होंने सारे जितने भी मंदिर हैं, जितने भी रेलवे स्टेशन हैं, उनको सब कृष्ण में बना दिया है। आप जाएंगे तो देखेंगे विकास दी।
मतलब जनता खुश है मोदी सरकार से?
मोदी सरकार से ऑब्वियसली बहुत खुश है, कहीं कोई कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, सतयुग में एक महापुरुष हुए, उनका नाम था राम, ठीक है ना, वो महापुरुष कहता हूं मैं उन्हें।
जी।
भगवान हमने क्यों कहा उनको? कृष्ण महापुरुष थे, उनको भगवान इसलिए कहा गया कि उन्होंने जनता के लिए, प्रजा के लिए किया, एक रूप हुआ, भगवान किसी ने नहीं देखे, ठीक है ना। ऐसे ही इस कलयुग में नो डाउट मोदी जी जो हैं वो महापुरुष हैं। अब उनको कोई, मैं मुझको कोई पागल कहेगा कि वो भगवान का मैं रूप दे रहा हूँ, वो निश्चित भगवान का रूप है, क्योंकि वो सब लोगों के बारे में सोचते हैं। लोग तो दूसरा अर्थ कहते हैं कि साहब शादी नहीं हुई, उसको क्या पता फैमिली कैसे चलेगी, अपनी अपनी सोच है, ठीक है ना। मैं ये कह रहा हूँ कि वो कर किसके लिए रहा है? जब फैमिली नहीं है तो अपने लिए तो नहीं, फैमिली के लिए तो नहीं कर रहा ना, वो अपने लिए, वो देश के लिए कर रहा है ना, उसका परिवार ही उसका देश है।
अच्छा, तो किन आधारों पर आप नरेंद्र मोदी को महापुरुष से जोड़ रहे हैं? कोई आधार होगा ना आपके पास?
आपको सर, आपको भी पता है, आप देख रहे हो जो आदमी 24 घंटे में से कितने घंटे सो रहा है, दिन रात कैलकुलेशन कर रहा है, उसकी कैलकुलेशन देखिए। 2014 में किसी ने सोचा था कि आप प्री प्लान जनधन के खाते खुलवा सकते हो, एक मतलब बैंक वाले कहते थे पता नहीं कहाँ से आ गया ये आदमी, उसकी सोच देखो है, प्लानिंग टू प्लानिंग वो चलाए आदमी, उसने नोटबंदी किस आधार पे की। मैं ये नहीं कहता किसका कितना फायदा होता है, लेकिन कोई भी जब चीज़ होती है तो उसके मूलभूत जो सुविधाएं वो आपको मिलती हैं, नफा नुकसान अलग चीज़ है, ठीक है ना। जितनी भी चीज़ें उसने उन्हें प्रैक्टिकली देखो, हर चीज़ एक दूसरे से जुड़ी हुई है और कोई नहीं सोच सकता था। लोग कहते थे पहले, विपक्ष कहता था कि यार साहब ये तो राम मंदिर का नाम ले लेके, कश्मीर का नाम ले लेके, वो मुद्दे ही खत्म कर दिए। उसको जीत हार से मतलब नहीं है, ये तो जनता की बात है। बाकी का वो जो काम कर रहे हैं देश के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
यह गठबंधन क्यों बोल रहा है? देखिए, महंगाई, बेरोजगारी, बोल रहा है कि नफरत है हिंदू मुस्लिम, राहुल बार बार बोलते हैं, राहुल गांधी जहां भी जा रहे हैं, ये सब मुख्य जो अहम मुद्दा है उन लोगों का यही है। उनका यहाँ तक कहना है कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, संविधान का गला घोटा जा रहा है, इस प्रकार का शब्द विपक्ष बार बार बोल रहा है।
बिल्कुल स्वाभाविक बात है, वो विपक्ष में है तो वो बोलेंगे, वो उनका काम है। अगर नहीं बोलेंगे तो जनता को भ्रमित करके कैसे वोट मिलेंगे उन्हें, ठीक है ना।
हाँ, अब एक छत में आ गए ना सारे, बैठ गए ना, इंडिया बनाया ना।
वो तो देखो, आप ये देखो ना, ये सबको दिख रहा है। बहुत बड़ी बात देखो कि जूतों की तरह जूते खा रहे हैं, जूते मार रहे हैं आपस में, अलग अलग।
कहाँ जूता कौन मार रहा है?
अरे साहब, एक बार सीपीएम और कांग्रेस और बंगाल में ममता जो बैठी हैं, आप उनको देख लो कैसे कैसे लड़ रहे हैं वो लोग। आज किसी मुद्दे पे वो साथ हैं, लेकिन अगर चुनाव अगर आप देखो ना, वहाँ क्या हो रहा है, वहाँ उनके गठबंधन की मीटिंग नहीं हुई भोपाल में, थी ना प्रस्तावित, कहाँ हुई, किस लिए नहीं हुई?
तो कह रहे उखाड़ फेंकेंगे मोदी को 24 में।
ये ये कहने कहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उन पे। उनको कहने में अगर वो नहीं कहेंगे तो वो कैसे विपक्ष में कोशिश करेंगे, प्रयास वो कर रहे हैं और आदमी करता है।